दोस्तों की महफिलों में होती होगी वाट्स अप गृप्स में होती है तो हमने भी सूचा क्यों ना मूदी सरकार के 9 साल पर एक बहस TV9 बारतवाश के इस हाइटेक स्टूडियो में भी की जाए लेकिन वैसी नहीं जैसी की गली चुराहों पर होती है बल्कि ऐसी बहस जिसमें सार्थक तत्यों पर बात होगी तर्कों पर बात होगी जिसमें चीखना चिलाना नहीं होगा बल्कि अपने अपने पक्ष को तसली से समझाना होगा तो चलिए सरकार और बीजेबी का पक्ष रखने के लिए सूडियो में बुलाते हैं हमारे दो खास वैमान राजसभा सानसद और जोरदार प्रवक्ता सुधान्चु त्रिवेदी जी स्वागत है आपका सुधान्चु जी मेरे साथ है कॉंग्रेस की विपक्ष का पक्ष रखने के लिए कॉंग्रेस की धाकर प्रवक्ता सुप्रिया शीनेतर जी सुप्रिया जी स्वागत है आपका आईए प्लीज सुप्रिया जी आईए सुप्रिया जी और सुधान्चु जी स्टूडियो में आगए जोरदार तालिया हो आईए सुधान्चु जी तो एक सार्थक बहस हम करने जा रहे हैं मेरा जो सबसे पहला सवाल है शुरुआत करूँगा मैं आपसे सुधान्चु जी आप अपना पक्ष रखे और बताईए कि पिछले नौ साल में ऐसा क्या हुआ जो देश में उससे पहले नहीं होता था ऐसा क्या हुआ कि आज के भारत को आप न्यू इंडिया कहते हैं इसके लिए मैं कोट करना चाहूंगा कि 16 माई 2014 को चुनाओ परिणाम आए और मोदी जी के ने तृत में हमें इस पश्ट बहुमत मिला 18 माई 2014 को लंडन के संडे गार्डियन ने लिखा कि 16 माई 2014 का दिन शुड बी कंसीडर्ड एज इंडिया सेकेंड ट्रिस्ट विद देस्टिनी और शुड बी कंसीडर्ड विद डे ओन विच बिटिशर्स फाइनली लेफ्ट इंडिया क्योंकि उसने कहा कि आजादी के बाद लंबे समय तक ऐसे लोगों का शासन रहा जिनकी विचार और प्रेणा में बिटिश कोलोनियल लिगेसी यानि बिटिश ऑपनिवेश वादी विरासत का प्रभाव था पहली बार एक ऐसे दल या संगठन के हाथ में पूर सत्ता आई है जिसके ओपर कोई विदेशी प्रभाव नहीं है अब हुआ क्या उसके आने के बाद पचास करोड लोगों को जनधन खाता मिला 55 करोड लोग आईशमान भारत में यानि जिसमें स्वास्त का भीमा था उससे कवर हुए 5 करोड लोग उसका लाब भी ले चुके हैं हर गाओं में बिजली पहुँची वो लोग भी करने का प्रयास कर रहे थे कईए देखिये मैं कहता हूँ तीन प्रकार के कारे होते हैं एक जो पिछली सरकारे भी कर रही थी हमने भी किया जादा तेजगत से किया ट्रांसपरेंसी से किया कुछ जो पिछली सरकारे सोच रहीं थी और हिम्मत नहीं कर पाएं वो किया और कुछ जो पिछली सरकारे सोची नहीं पाएं तो बिजली पानी सड़क उसमें हम ने क्या किया सारे details आपको मिल सकते हैं जो इन्होंने सोचलाच था मरकर नहीं पाए, जैसे GST, हमने वो इंप्लिमेंट करके दिखा दिया। तीसरी कुछ ऐसी चीजे हैं, जो ये सोच भी नहीं पाए होंगे। जैसे सोलर इनर्जी में, भारत, बहुत आगे बढ़ा वो तो एक अलग बात है। मगर एक इंटरनेशनल सोलर एलाइंस बनेगा, और उसका केंदर भारत में होगा, यानि हम विश्व में सौर उर्जा के नेता बनके उबरेंगे, ये किसी को समझ में नहीं आया होगा, यहाँ बदलाव हमारे टाइम में आया। पृतिवेक्ति आये, 86,000 रुपए थी, अब 1,82,000 रुपए हो गई, यानि डबल हो गई, पांचवी बड़ी अर्थेवस्था बन गए, मोबाइल मैनिफेक्चरिंग में सेकेंड नमबर की दुनिया में देश बन गए, कार मैनिफेक्चरिंग में भी तीसरे नमबर के देखिए, महाकाल का कॉरेडोर देखिए, काची विशुनात का कॉरेडोर देखिए, और इतना ही नहीं, उभरता हुआ भारत की शक्ति का प्रतीक नया संसत भवन देखिए, तो ये बदलाव आया, कि अरुण गगन पर महा प्रगतिका अब ये मंगल गान उठा, करवट ब देखिए, और लाइनिंग पाट ये भी था कि कौन सी चीजें जो आपने सोची आप नहीं कर पाए और कौन सी चीजें जो आपने सोची नहीं वो भी इन्होंने कर दिया, आप लोग कहते हैं कि इन्होंने कुछ किया नहीं, ये New India नहीं है, आपका तर क्या है? नाकामी के 9 साल इसको ऐसे ही नहीं कहा जाता है, ये 9 साल अदभुत थे क्योंकि इसमें ऐसे ऐसे जुमले हमने सुने जो हमने कभी नहीं सुने थे, मैं छोटी सी बात कहकर अपनी बात शुरू करती हूँ, आज हर व्यक्ती बैंक जा रहा है अपना एक या दो या गड़ी, दो हजार की बदलने के लिए, जो 7 साल अपना लाया हुआ रुपिया नहीं चला पाए, वो 70 साल का हिसाब मांगते हैं और 9 साल का सीना ठोक रहे हैं, ये इनकी असलियत है, अब आपको मैं क्रमवार तरीके से बता देती हूँ, इस देश ने क्या देखा, इस देश ने 9 साल में सबसे जादा बेरोजगारी देखी, और बेरोजगारी ऐसी देखी कि जब आप सरकार से सवाल पूछिए, तो इस देश ने सुना, पकोडे तलो, इस देश ने महंगाई देखी, और जब महंगाई का मुद्दा उठाया गया, तो कहा गया, हम लहसन प्याज नहीं खाते हैं, इस देश ने सुना, आगे सुनिए, इस देश में बोला गया, 15-15 लाग सब के अकाउंट में आएंगे, 83 प्रतिशन जनता की आए कम हो गई है, और आज इंडियन एक्सप्रेस की खबर है, फ्रंट पेज की, जिसमें पूरी तरह से अंकित है, कि अग्रिकल्चर लेबर नौन अग्रिकल्चर लेबर और दिहारी मजदूर सबसे ज़्यादा प्रतारित है, 2014 से उसकी आए नेगेटिव हुई है, यह इनके कीरतिमान है, लेकिन अब क्यूंकि बात हो ही रही है, जो तथ हिनों ने दिये, कार मैनुफैक्चरिंग, साथ, एक, दो, ती, नहीं, साथ बड़े ऑटो मोबील जायंट्स भारत में अपनी दुकान बंद करके चले गए, चाहे वो GM Motors हो, चाहे वो Fiat हो, चाहे वो Enfield हो, अपनी दुकाने बंद करके चले गए, क्योंकि उनको भरोसा नहीं है सरकार की नीतियों पर, यह मोबाइल मैनुफैक्चरिंग की बात करते है इस देश ने एक चीज बहुत बड़ी देखी, इस देश ने एक ऐसा प्रधानमंत्री देखा, जो जब प्रधानमंत्री नहीं थे, तो कहते थे चीन को लाल आख दिखाएंगे, और जब चीन अतिक्रमण करके बैठा है, तो प्रधानमंत्री लाल शर्ट पहन के उनकी जी ह के लिए अपने खाने की ठाली छोड़कर खड़े हो जाते हैं इस देश ने एक ऐसा प्रधानमंत्री देखा जो चीन को सबक सिखाने के बजाए तीन साल से चीन को अपने सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर बनाया हुआ है चीन और हमारा ट्रेड डेफिसित सो बिलियन ड देकर इस देश ने मड़ीपुर को जलते हुए देखा लेकिन प्रधानमंत्री और अमिट्शा जी के मूँपर एक जरा सी शिकर नहीं देखी इस देश में तैरती लाशे भी देखी ये देश सब कुछ देखता है और अब देश ये भी देख रहा है कि भारत के संसद का आजी सबहा और लोकसबहा राश्चपती को दरकिनार करके ये मोधी शो जो हो रहा है ये भी देख रहा है किराए के लोग ले जाकर जो बाहर शो होता है वो भी देख रहा है और ये देश आज एक सवाल पूछ रहा है जब रामनात कोविंजी राश्पती बने आपने का द इनको इस हक से बंचित क्यों किया जा रहा है ये सवाल सब पूछ रहे हैं और आज इतिहास बन रहा है और मैं अपनी बात यही कह कर खत्म करती हूं कि इतिहास मोदी जी को लगता है इमारतों से बनता है जी नहीं इतिहास ना इमारतों से बनता है ना नौ साल में बनता है इत इतिहास तब बनता है जब 19-वी सदी के भारत में आप 21-वी सदी की IT और टेलिकॉम रेवल्यूशन की नीव रखते हैं। इतिहास तब बनता है जब 1991 में आप अपनी एकॉनिमी को खोलते हैं और ग्लोबलाइजेशन का एक एहम हिस्सा बनते हैं। इतिहास तब बनता है जब 2004-2014 के बीच आप 27 करोड़ लोगों को गरीबी की सीमा रेखा के उपर खीचते हैं। इनके और उसमें यही अंतर हैं। यह नियम बनाते थे। मोधी सरकार ने 2000 ऐसे नियम समाप्त किये हैं जो रिडंडेंट अप्रासांगिक हो चुके थे, व्यर्थ के हो चुके थे, पर केवल सरकारी कारे में बाधा उत्पन करने के लिए बने हुए थे। मैं उधारन बताना चाहता हूँ ये। अमिशा जी ने मुझे स्वैम बताया था कि जब वो ग्रह मंत्री बने गुजरात के तो जानते क्या था। 1965 की लडाई के समय गुबारे पाकिस्तान की तरफ से आते थे, वो कुछ पेपर डाल देते थे भारत की तरफ। तो हर हफते पुलिस की रिपोर्ट आती थी कि इस साल कोई गुबारा नहीं आया, अरे भईया सेटलाइट का जमाना आ गया, और गुबारे का नियम बना हुआ, नियम का पालन हो रहा था, ऐसे एपसर्ड रूल्स को हटाने का काम किया, यह हमारी इनकी सोच मेंतर है, अब जो इन्होंने बोला, अब मैं सिर्फ facts बोल देता हूँ, बजाए इसके कि जैसे इन्होंने कुछ कहा, यह हुआ है, वो हुआ, क्रिस्टीना जिओर जीवा, IMF की चेर्मेन है, उन्होंने कहा कि अगले साल भारत दुनिया में 15% ग्रोथ को contribute करेगा, वर्ड की ग्रोथ में 15% कंट्रिबूट करेगा, हमारी सरकार आने से पहले हमारा ग्लोबल GDP में 2.4% का हिस्सा था, अब 9% सूपर का, और इन्होंने कहा कुछ नहीं हुआ, तो मैं मानता हूँ, सुनिये, जब mobile handset हम सब use करते हैं, जब हमारी सरकार आई, तो हम second biggest consumer थे, क्योंकि हमारे यहाँ सबस्य हो रही है, वो तो आस्मान से कही जिन्नात आके बना रहे होंगे, 37 किलो मीटर पर डे अगर रोड बन रही है, तो यह भी को रोजगा थोड़ी सजित हो रहे, वो कोई हवा से आके बना रहे होंगे, साड़े तीन करोड मकान बन गए, प्रधान मंतरी आवाज, वो भी किसी ने आके हवा में बना दी होंगे, उसके लिए भी ऐसी क्या जरूरत थी, कार में रिफेक्चरिंग में, आज 7.5 करोड परिवार भारत के ऐसे इनके बास कार हो गया, वो कार भी किसी ने आके हवा में बना दी होगी, इसलिए और युनों ने कहा, विदेशी कंपनिया चली कहीं, बिल्कुल, रे हमारी देशी कंपनिया अब उस लेविल पे आई, महिंद्रा और टाटा टाटा ने आर्सलर को खरीद लिया, दुनिया की टॉप की कंपनियों में से एक आर्सलर को खरीद लिया, मगर अब क्या बताएं, अब ये कहते हैं, चीन के अतिक्रमन की बात, जिनके दिमागों के ऊपर चीन ने अतिक्रमन कर रखा है, कॉंट्रेक्ट के थू, अब उसके लिए क्या करें, चाइना को हमने, अब ये लोगे बहुत संटेंस बोलते हैं, चाइना को, हमने चाइना के सीजिंग पिंग को जूला जुलाया था, बताएं कैसा जूला जूला पाकिस्तान, ना कोरिया पाकिस्तान वाकी थातम, इन्होंने कुछ बाते बोली और उन बातों को बोलने से पहले मैं एक महिला हूँ, आधियाबादी की बात कर लेते हैं, यहां से मुश्किल से 10 या 15 किलोमीटर दूर पर इस देश की सबसे डेकुरेटेड, सबसे सम्मानित वो लड़कियां, जिन्होंने बड़ो बड़ो को पठकनी देके हम सब के सीने गर्व से चोड़े की हैं, एक महिले से बैठी हैं, और योन शोशर का अरोप आपके सांसक पर लगा रही है, आपके मुझे एक शब नहीं फूटता है, एक शब नहीं निकलता है, मोदी जी के म अंकिता ठाकूर कया, जिसने कतल किया, जिसने उसको जिसम फरोशी में ढखेला, वो आपके विधायक का बेटा था, आप क्यों चुप हैं, आपने वहाँ पर इमारत ही गिरादी की सबूत ही न मिले, आपका विधायक दोशी पाया गया है, हत्या और सामुहिक बलातकार का क पुलदीप सिंग सेंगर, ये बात करेंगे महिला सुरक्षा पर, ये चूडिया भेचते थे प्रधान मंत्री को, आज इनके मुझ से एक शब नहीं पूटता, महिलाएं इस देश की पूछ रही हैं, और आपको भी पूछना चाहिए, क्यों चुप है मोधी सरकार, जब हमा और यौन शोशन की खबरों के बाद एक अप्लिकेशन नहीं आई है, ये इस देश की बेटियों के साथ ये कर रहे है, ये हमें पाठ पड़ाएंगे, इन्होंने एक बहुत बड़ी बात बोली, और वो बात बोलते-बोलते पाकिस्तान पर चले गए, आज तक इस देश का ये न्याय था कि आज तक ISI ने हमारी जमीन पर पैर नहीं रखा था, ISI को पठान कोट बुलाकर आपने रिक्षर कर आते हैं, लवहर आप चले जाते हैं लपके हुए, भगवान जाने सिवाई खाने या बिर्यानी खाने और सवाल हमसे आप पूछिएगा, आसिया अंदरा ये जाबाजों की शहादत पर चुप रहेंगे, मणीपुर जलेगा ये चुप रहेंगे, ये प्रचार करते रहेंगे, इनको ये याद है कि इनको क्या क्या कहा गया, करनाटक जाकर क्या कहते थे साहब, मुझे फलाने ने ये कहा, करनाटक ने क्या कहा, करनाटक की जनता न ये विश्वगुरू बने फिरते हैं, इनकी बातें सुन लीजे तो भारत शायद 1947 में ही आजाद हुआ हो, के बाद अब 2014 में आजाद हो गया हो, मेरा अपना मानना है कि कुछ बातें जब समझ में नहीं आती हैं, उसको नहीं बार-बार बोलना चाहिए, मैंने आपको एक बा मोबाइल की, जी नहीं, हम मोबाइल फोन की असेंबली कर रहे हैं, हमारा जो इंपोर्ट का बिल बढ़ा है, वो इसलिए बढ़ा है, क्योंकि हम उतना पार्ट असेंबल कर रहे हैं, वैल्यू एडिशन नेगेटिव है, हमारा जो कार का एक्सपोर्ट का मार्केट था, वो क कि रिखाएंगे, दोशी रेप में आपके विधायक पाई जाएंगे, आपके सांसक के उपर यौन शोशड का आरोप है, आपके विधायक का बेटा एक लड़की के कतल का मुर्जम पाया जाता है, आप अब महिलाओ की बात कब करिएगा, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ का नारा देने वालों से यह सवाल मेरा है, कि साक्षी मलिक और विनेश होगट से आप तब मिलने जाइएगा, उसका जवाब दे दो, पहली बात तो वाट्सअप उनिवस्टी का कमाल देखिए साब, एसेंबली होती है, वैलू एडिशन निगेटिव हो जाता है, अरे भाईया, ऐसा कहीं होता है, अगर कहीं पर, कोई आपको एसेंबल करने को द होने हैं, इसे कहते हैं, वाट्सअप उनिवस्टी है, राहूल गांदी उनिवस्टी आप जो भी समझ लीजिए, अब दूसरी वाट्सअप उनिवस्टी आप चलाते हैं, दूसरी, अरे भाई, आपने हम लोग हैं, हमने आतंगबाद के इतनी घटना है, उत्तर से दक्षन तक बता दिए, अब दक्षन कश्मीर के चार जिलों में रह गया है, वो दिखाई नहीं पड़ा, उसके लिए इनको आँकड़े चाहिए, पर मैं कह सकता हूँ, हमारी सरकार के किसी नेताने आतंगबादियों के लिए आँसु नहीं बहाएं, हम ये कह सकते हमारे किसी नेता पाद फासी नहीं दे रही थी, पर अब तो सुनिया जी के आँक में आसु नहीं आए, बटाला हाउस के इंकाउंटर के आरोपियों के लिए आँसु आए, हमने किसी जाकिर नायक को शांतिका मसिया कहने वाले, इसरच जहां को बेटी कहने वाले, अफजल को हालात का मारा क कहने वाले, हाफिस को साहब कहने वाले, उसामा को जी कहने वाले, बुरहनवानी को भटका नौजवान कहने वाले, आतंकवाद पे भाचर दे रहे हैं, इसलिए हम महिला की बात करता हूं, बिल्किस बानों की बात ये कर रहे हैं, 14 साल वो लोग जेल रख याए, मुस्लिम इसलिए बोला, इसी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, एक मुस्लिम महिला थी, इमराना, जिसके साथ उसके ससुर ने बलातकार किया, और मौलवी ने फत्वा दे दिया, कि बात से वो अपने ससुर की पत्नी और पती की मा हो गई, और जलवाए जलाल से वो मौलवी साहब बिद्वान थे, चू नहीं बोला, ये इनका महिलाओं के परती सम्मान थे, हमारे यांक किसी ने नैना साहानी को तंदूर में चलाया, छोड़िए वो सब आरोप परत्यारोप, मैं तो सो बात की बात कहना चाहता हूँ, वो कहां गये, वो नों का सम्मान करते थे, जिन्हों कम्यूटी के साथ हुआ, और सब माउन साधन के रहे, क्योंकि वो सेकुलरिज्म का सुन्दर संगीत था, उससे इनको वोट मिलने थे, कहते हैं, आईसाई भारत की धरती पे नहीं था, मैडम, आपकी सरकार के समय में रिपोर्टे हैं, आईसाई के कितने मॉडूल्स काम कर और जो आप बता रही है, वो कहानी तो बहुत पुरानी हो गई, उसके बाद तो जो ठुकाई हुई, कहां, उरी में, जो कुछ हुआ बाला कोट में, उसके बाद इमरान खान प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान बोले, पाकिस्तान की नेशनल एसमली में, जो हिंदुस्ता ने किया है बाला कोट में उससे जादा कुछ खौफनाक ये लोग करना चाह रहे हैं आप ये सोचिए आप शांत के कबूतर उड़ाते थे और हमने बाज उड़ाए हैं गुरु गोविन सिंग जी की तरहें दूसरा मैं पूछ रहा हूं पूछ रहा हूं बिल्कुल आपकर एक आपी का एक सवाल को उन्हें जवाब नहीं दिया मैं ले लूँ एक मिट फिर आपके बसानो उन्होंने पहलवानों का जिकर किया और उसको उन्होंने महिलाओं से जोड़ा बजाओ ताली पहलवान बैठे एक महीने से बजाओ ताली इस देश की बेटिया नियाय मांग रह यह सरकार के सामने एक चनौती है यह एक ऐसा इशू है जो कि बहुत आगे बढ़ रहा है और यह एक ऐसा इशू है जो कि सेटल डाउन नहीं हो रहा है आँ मैं बताता हूं इसकी तो जाच हो रही है जाच कोट के भी निर्देश पे हो रही है और इंडियन ओलम्पिक एसोस कॉंग्रेस में हो रही है उसका इंतजार नहीं करना है और तालीब जाना है और वहां कहना जबकि इनके मुख्यमंत्री ओमें चांडी ने कहा है कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री ने और कम्निस पार्टी के मुख्यमंत्री वहां महिला नहीं ना कश्मीर में चिंता महिला की न आप लोग जाके देख लिएगा लगे क्या बात कर रहें आप छोड़ियो उस बात को मैं इन्होंने महिलाओं पर बात करी और कहा जाच हो रही है मेरे अनकारी के अनुसार और मुझे जितना सारवजनिक जीवन के बारे में पता और लोगों को देखा है सारवजनिक जीवन में लोक लाज और नैतिकता से सरकारे चलती है लखीम पुर नरसंगार का मुख्य अभ्यूक्त का पिता आज भी ग्रह राजमंत्री बना हुआ है और इनका सांसद आद भी कुछती फ्रेडरेशन का अध्यक्षे क्यों है भाई लोक लाज तो यह कहता है Caesar's wife should be above suspicion निकालिये उनको आने दीजे रिपोर्ट अगर साफ होगा तो दुबारा अपने पद पर आ जाएंगे नहीं होगा तो उनके साथ कारवाई होनी चाहिए एक महिने से बेटिया बैठी है मैं आप से पूछती हूँ महिला बाल विकास मंत्री बहुत चिगारती है मुझ खोल खोल के फार फार के गला एक शब नहीं बोलेंगी वित मंत्री महिला एक शब नहीं बोलेंगी तमाम महिला सांसद एक शब नहीं बोलेंगी इस देश के प्रधान मंत्री जो कहते थे विनेश तो मेरे घर की बेटी है आज पूछने उससे आप गए और एक बात जनता की जानकारी के लिए सब को बता दूँ प्रधान मंत्री को तो इस यौन शोशर के बारे में 2021 से पता है विनेश फोगट ने पबलिकली का है मैंने प्रधान मंत्री को जाकर सारी बाते बताई थी क्यों प्रधान मंत्री चुप है ऐसी क्या फस यह इन लोगों की ब्रिजबूशन शरन सिंग से ये मैं जानना चाहती हूँ, मुझे ऐसा लगता है क्योंकि यूपी से आती हूँ तो थोड़ी राजनेतिक समझ रखती हूँ, थोड़ी वहाँ पकड है मुझे ऐसा लगता है ये बाबा और अमित शाह की जो तनातनी है उसके बीच का मामला है ये इसलिए ये कुछ नहीं कर पा रहा है ब्रजबूशन श्रणान सिंग पर लेकिन ये दुनिया और ये देश देख रहा है कि अगर हमारी सबसे डेकुरेटेड आथलीट्स के साथ जिसके साथ फोटो खिचाने के लिए सबसे पहले प्रदान मंतरी पहुँचेंगे वो एक महीने से जंतर मंतर पे बैठी है उनको पिटवाया भी दिल्ली पुलीस ने उनकी F.I.R. भी तब हुई जब सुप्रीम कोट ने का सरकार ने और उनकी पुलीस ने F.I.R. नहीं करी और अब मैं दो-चार बाते क्योंकि इतना लंबा मैंने प्रवचन सुना R.S.S. को बैन करने पे आपको बड़ी आपती है R.S.S. को बैन तो सरदार वल्ला बाई पटे लौपुरुष ने किया था और ये कहकर किया था कि वो देश के लिए अच्छे नहीं है लेकिन आज आज आपके शो में एक बहुत बड़ी बात कही गई मुझे नहीं लगता कि आपने मिस करी या क्या यहाँ पर इस देश के एक सांसद ने जिन्होंने समविधान की शपत लिए इन्होंने 1947 की आजादी को ही नगर ने कर दिया और गांधी पर ही सवाल उठा दिया कि कोई अपने आपको राश्चुपिता कहता है राश्चुपिता अपने आपको महत्मा गांधी ने नहीं कहा था राश्चुपिता की उपादी उन्हें सुभाष चंद्र बोस ने दीती है यह याद रखिएगा आप और गांधी पर सवाल उठाने वाले RSS के लोग यह भी याद रखिएगा कि जब विश्व में जाते हैं न तो नतमस तक गांधी के आगई होना पड़ता है श्रीष गांधी के आगई जुड़खाना पड़ता है और माननिता और वैदिता गांधी से मिलती है अगर ऐसा नहीं है तो जाईए लगाईए अपने RSS वालों की एक फोटो और जाईए उस्ट्रेलिया और चीन और जहां भी जाते हैं श्रीष जुकाईए पुछत्तर नहीं है कोई गांधी इस देश की सबसे बड़ी पहचान है इस देश की नेतिक्ता की धुरी है इस देश के राष्ट शुपिता है और आजादी के अंदोलन के सबसे बड़े जननायक है आप महात्मा गांधी को एक सांसद होने के बाद इस तरह की बात कहेंगे आप 1947 की आजादी को बिलकुल हमारी सनातनी परंपरा है बिलकुल हमारा 5000 साल का सिविलाइजेशन है लेकिन ये भी सच है कि 200 साल बिटिश हुकूमत के बाद हमें आजादी 1947 में मिली थी और जो भी उसको नगारे करता है उसको कोई हक नहीं है पार्लिमेंट पे रहने का आपको माफी मांगनी चाहिए इन लोगों से सबसे पहले कुछ फैक्ट दिखा रहा हूँ आईए जरा प्रती विक्ति आए दिखाईए जवाब ने जले भी बनाएंगे दिखाईए ये देखिए अब जो मैं आपके सामने फैक्ट दिखा रहा हूँ और ये आपके सामने दो हजार तेईस प्रती विक्ति आए चैसी हजार चारसो सरसट और एक लाग बहत्तर हजार सुप्या जी आपका रियाक्शन जी वही तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ी सी एकॉनमी की हम तीनों के बीच म में दो जगे कम ही लग रही है मुझे सौरी में आपको भी मित्रवान कोई बाद नी बदाई आप सौरासी हजार थी दो हजार चौदा में अगर आप दो हजार चार पे देखीगा तो और कम थी प्रतिव्यक्ति आए तो जब एकॉनमी का साइस बढ़ेगा बढ़ेगी आपको लाइक्स तो लाइक्स कंपेर कर रहा है मैं आपको समझाती हूँ हिंदुस्तान में एवरेज आए क्या है हमारे यहां एवरेज पावर्टि का रेट क्या है ओके शुदान चुदान चुदी अब आपना जवाब इस पहले करना चाहिए यहां आदमी 70-80 रुपए में भी जाके नाश्ता कर सकता है अमेरिका में दिखाईए को जहां एक डॉलर में नाश्ता हो सकता हो च बिचन में केरल से मूँ मोड ले गई है केरल पर नहीं बोला पर आपकी बख्याओ धड़के रगदी मूँ क्या मोल लिया बताया तो सुप्रीम पर नहीं किया और तीन की तो मूवी में कहानी है और सुनिये 300 के बारे में के मुक्यमंत्री फ्लोर अफ दाउस पर बोल चुक किया इनके सीम ओमन चांडी ने यहां कह रही है कि जांच का इंजार नहीं करो करवाई कर दो केरल में जांच हो चुकी केरल स्टीएफ ने 5000 केसे की स्टडी करके केरल के हाई कोड को रिपोर्ट सम्मिट की हाई कोड ने और अगर ना हो तो जाइए चेक करिए 9 दिसंबर 2009 श लड़कों की तरफ से और यह केरल की आपकी सरकार की जांच की रिपोर्ट है कि सिमी ने 1995 में योजना बनाई थी और जिसके चलते हुए मिटिल और अपर मिटिल क्लास की हिंदू और क्रिश्टियन गल्स को टार्गेट मता अपने नेता को भी जूटा साबित कर दो दूसरे पर फिर उपर吗 इंत्र है अरेवे गुलामी 200 साल की ति अगर 200 साल अब इसलिए मैं पहली बात कई ती पहली बार एके सथा जिस पे विदेशी प्रभाव नहीं है यह विदेशी प्रभाव है कि 200 साल की घुलामी में ही चलते रहते हैं अब इन्हों ने कहा राज हा रहे हम हा रहे हैं मगर जानते क्या अंतर है करनाटका में हमारा आज भी वोट शियर 36 परसेंट हैं जो हमारा हम चुनाव रहे हैं मगर हमारा वोट पर्सेंटेज और टाइम है यह 75 साल का और हम हिमाचल हा रहे हैं जहां हम 37,000 वोट कम हैं पूरी हिमाचल स्टेट में यहां एक मगर आप चहां हारें हैं गुजरात में 32 ऐसी थी जो 47 से आज तक नहीं हा रहे थे वोट परसंटेज आधा रहे गया उत्तर प्रदेश में आज एक विधायक और एक सांसद यानि सुनिये लगभग सभी सीटों पे जमाना जब्त यानि आज उत्तर प्रदेश में हालत ये है गांधी परिवार के ग्रह राज में कि आज तो उतनी भी मैं नहीं है मैं खाने में जितनी हम छोड़ दिया करते थे पैमाने में तो आप जहां हारे हैं वो बरबादी का सबब ले क्या हैं हम और इन्होंने का दक्षिन का बार बंद हो गया अच्छे है बताईए करनाटक चे पहले कॉंग्रेस की दक्षिन के किता राज्ट पिता राज्ट पिता गलत है अरे मैं करता हूं सरहतन राष्ट पांच यार साल आपने बोला तो 1879 में हुए कोई उपन हुए वेक्ति राष्पिता केसे होगे वह वह पानी पीजे अरे मतों कर रहा हूं ना पांच या सबबता थी ना आप पहले बताईए राष्ट पिता कहना उनको गलत है या सही है हा मैं प्लिकुल मैं बोल खाहू जवाब तो सुन 생 attack का मात्म गांधी की बात हो रही है गांधी जी का राज्यतिक दर्शन क्या था राम्राज्य। मैं में वी मॉल्यथा जवाप दरशनु क्या था रामराज्य। शब्द था हे राम जो समाधी पर आज तक लिखा है और भगवान राम ने क्या बोला जननी जन्म भूमिश्य स्वरगाद अपी गरिये सी यदि वो इस देश को अपनी माता मानते हैं तो आप कैसे कह रहे हैं कि उनसे राम से उपर उनका कोई पिता हो गया अब दूसरी बात म मैं कहने को तैयार हूँ कि उसको मुर्दाबाद कहिए आप कहिए आत्मा का हत्यारा गांधी परिवार मुर्दाबाद बोलिए मैं बोलने को तैयार हूँ जिसने गांधी की आत्मा राम को कह दिया कि वो थे ही नहीं यानि महात्मा गांधी की समाध में लिका हे राम गलत है चूट है बोलिए आपके सामने मेरे दो सिर्फ सीधे सवाल है जोर से बोलिए गांधी परिवार मुर्दाबाद शरीर बड़ा या आत्मा बड़ी बोलिए गांधी राजपिता एक व्यक्ति के लिए नहीं है उस विचार के लिए मैं भी तैयार हूँ बोलिए जोर से आपने अब मेरा बोलने का टरन है यह है आरेसस की सोच और यह है नाथूराम गोड़से के वंशज जो आज भी गांधी को शन शन मारते हैं यह काली चलन से कम नहीं है इस देश के सांसदें इस पर मुझे दुख होता है दुख है इस बात का कि इस देश के प्रधान मंत्री को इस देश में सबसे बड़ा श्री राम का उपासक महत्मा गांधी थे जिन्होंने आत्मसाथ किया रामराज को जिन्होंने बोला देहिक देविक भौतिक इतापा रामराज नहीं काहूं वहापा आप मुझे एक बात बताईए उसको मारने वाले के मुर्दा बात करने में ग उसके हत्यारे के साथ आप खड़े हैं और वही काम कर रहें जो गोट से ने किया गांधी को आज भी आप शडशड़ मांगते हैं संसद होने के बावजूद हम नौ साल से डिफलेक्ट करके 1947 के पहले चले हैं जिती देर यह लेगे तो तो मुझे भी हक हो है ना 9.7 लाक और उसमें उन्होंने कहा कि रेलवे में खाली करीब 3 लाक 2 लाक 93 हजार क्या आपको लगता है कि ये एक ऐसा एरिया है या ये एक ऐसा एरिया और है जहां पर सरकार Employment Generate नहीं कर पाई जहां पर हमें बहुत कुछ करना चाहिए था लेकिन वो फेलियर रहा और ये 9 साल में एक ऐसी चीज़ है जिसको शायद अच्छे तरीके से देखा जा सकता था मैं हवा में बात नहीं करूँगा periodic labor survey का data जाके देख लीजे पिछले महिने में बेरोजगारी की दर 4.1 प्रतिश्यत पे आ गई है जो 2018 के बाद सबसे कम है तो उसने का COVID के बाद के दौर में भारत की अर्थवेश्था निकल कर सामने आ रही हवा में नहीं बोलूँगा जै कारने स्वरोजगार रोजगार प्राइवेट सेक्टर में और सरकारी सब जगे सम प्रचुर मात्रा में अवसर क्रियेट करने का प्रयास किया पर पिछले दो वर्ष जो COVID के कारण और रशिया यूक्रेन युद के कारण जो परिस्तिती थी इसलिए मैंने पूछाए दुनि कुछ चीज़ें पूछा हूं आपसे अब हम बात करते हैं सेंसिस की जो की 2021 में फॉर वेरियस वीजन और और अब्वियस वीजन से कोरोना की वज़े से डिले हुआ वह अभी भी नहीं हो रहा माइक्रो लेविल पर एनालिसस में बड़ी दिक्कत आती है अगर सेंसिस नहीं है तो निश्चित रूप से जो भी निश्चित समयवदी होगी उसमें सेंसस हो जाए लेकिन आपको लगता नहीं है कि कुछ जाधा ही चीज़ें डिले होते जारी है प्रोकासिनेट होते जारी है हां मानी भी बात है वो तो जो सेंसस डिपार्टमेंट है उसको तैग करना है और किस चीज़ को अधिक महातू देना है एक और चीज़ अगर मैं बात करूँ आप चाहे वो सिटिजन्शिप अमेंडमेंट मेंट बिल्क हो चाहे वो फार्म्स लौ हो यह वो चीज़ें हैं जो आप लोगो ने कुछ आउट अट और वाक्स करने कोशिश की लेकिन हो न संसद के पारित विधेक के खिलाफ राज्यों में विधेक पारित किया सरासर असमवैधानिक कारे और नागरिक्ता तो राज्य का विशय नहीं है नागरिक्ता के उपर किया और इससे अदा मुझे पीड़ा इतनी जादा हुई जिसकी कोई हद नहीं है कि आप ये बताईए आप उन लोगों के बारे में सबूत मांगते थे जो पर्सीकूशन सहसे कर भारत आ रहे थे मतलब पाकिस्तान मंगला देश में हिंदू सिक जैन बौधों के साथ क्या हो रहा था इसके लिए इनको सबूत चाहिए था परंतु उसके बाद कह रहे हैं कि साब उनके लोगों क आप ने पूछा गया हो कुछ भी अच्छानी क्या हो ऐसा हो तो कुछ पॉसिबल शोइनी सकता कुछ तो ऐसा होगा जो सरकारने ऐसा किया जो इसलिए कि वाकिभी में काविल्य नहीं है इसका जवाब दूए आपने तीन सवाल पूछे थे मिला की संसेश किनो सैंसिपांस अरे बैया सरकार तो आप ही चला रहे हैं जुन जुना बजाने के लिए वहाँ पे बैठे हैं पहली बात ही है आपने पूछा नौकरियां दो साल से नहीं हुई है वैसे तो इतनी नौकरियां बन रही है हिंदुस्तान में सबको नौकरियां मिल गई की असलियत यह है कि आपके तुगलकी फर्मानों के चलते 8.2% ग्रोथ की GDP 4.1 पर करोना काल के पहले आप घसीट लाए थे करोना के बाद की मैं बात नहीं कर रही हूँ 45 वर्ष में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी करोना के पहले थी लेकिन चलिए एक बात जरूर बुलना चाहती हूँ आपने CAA और NRC पर इंसे सवाल किया और किसान बिल पर किया नई संसद का इनागुरेशन हो रहा है ना उस नई संसद में मैं भगवान से प्रार्थना करती हो कि लोकतंत्र की आत्मा की हत्या यह कम करेंगे CAA NRC आपने पास किया साड़े तीन साल हो गए आज तक rules notify क्यों नहीं किये गए वो भी जुन जुना था सर्फ polarize करना था rules notify आज तक नहीं हुए साड़े तीन साल हो गए किसान बिल किसान बिल आपने पास किया था साड़े 700 किसानों की शहादत भी हो गई सत्यपाल मलिक आपके बनाए हुए governor मेघाले, गोवा, बिहार आपके बनाए हुए governor जम्मू कश्मीर वो कहते हैं प्रधान मंतरी से मैंने कहा साड़े 700 किसान मर गए प्रधान मंतरी कहा मुझे क्या फर्क पड़ता है उसके बाद प्रधान मंतरी ही, उसको वापस ले लेते हैं तो किसान बिल भी master stroke था, वापस लेना भी master stroke था नोट बंदी भी master stroke थी, वापस लेना भी master stroke है ये कौन से गिर्वी दिमाग रख के लोग बात करते हैं मेरा अपना मानना एक चीज़ सरकार ने अच्छी करिया और उसमें इनको सौ में से सौ अंक मिलने चाहिए बिना काम का धिंडोरा कैसे पीटा जाता है, उसका सबक इन्होंने सबको पढ़ा दिया है खुब लोगों ने वो सीख लिया है बिना रती भर का काम मत करो और ऐसा धिंडोरा पीटो की लगे वाजीवा वो इन्होंने अच्छा किया है, इन्होंने सबको सिखाया है काम के नाम पर, उपलब्दियों के नाम पर इनका रिकॉर्ड 9 साल का निल बटा सननाटा है मैं उत्तर प्रदेश से आती हूँ, जीरो अपान जीरो है सुदान्चु जी, आपके रियाक्शन मिजे लगता है ये उत्तर प्रदेश में जीरो अपान जीरो अपनी परफॉर्मेंस के लिए बोल गई भावा बेश क्या-क्या महेंगाई, rate of growth क्या थी? 2%, 1.8% महेंगाई किदर 12%, 13% विरोजगारी प्रचंड और सुनिए अबे हसी बनना चाहते हैं लेकिन आपको भी पता जूट बोल रहे है, जूट बोलना है अरे वही अपना मोबाईल खोलिए, खोलिए अभी अभी मैं कहता हूँ, और देखिया, 78 से लेके आज तक कितनी बाद महेंगाई के रेट रहे है, और सुनिए इतना ही नहीं, इसमें 1978 में 1991 भी आता है, जब सोना गिरिवी रख दिया गया था, और एक बिलियन के नीचे आ सुना गिरिवी रखा गया, रुपे का अविमूलियन हुआ, देश भिकमंगा होने के कागार में पहुंच गया था, तब महंगाई कम थी, रोजगार ज्यादा सर्जित हो रहे थे, और आज कम हो रहे है, अद्वुद वाट्सेप जाने, मुझे जो जवाब चाहिए था, कि आखिर नौ वर्ष में क्या क्या हुआ, मैं पांच पॉंटर जवाब यह जानना चारा था, क्या क्या नहीं हुआ, उसको लेकर सवाल जवाब शुरू हुए, और चलेगा हमका, 1947 पर, अदानी पर, लेकिन यह बहत जारी रहे गी,